Dramatization, drama is the specific mode of fiction represented in performance as a play or act performed in theater, school assembly, stage or classroom. Dramatization क्या है? ये एक specific mode है जब हम किसी भी fiction का मानलोग बुक से हमने कोई भी drama उठा ले, कोई भी story उठा ली और उसका भी प्ले कर रहे हैं. Theaters में, school assembly में बहुत पार drama play किया जाता है, stages पे, classroom के अंदर हम लोग dramatization करते हैं. अब हम देखता है, positive effects के या, dramatization की. Children symbolizes the real life situation. Children देखता है कि drama में कैसी situations हो रही है, ऐसी तो in real life दे situations होती है. Children learn to collaborate with each other. Children एक दुसरे के साथ रहना सीखते हैं, एक दुश्रे साथ collaborate होते हैं. एक दुसरे साथ sharing और caring के feeling हाती हैं उन में. उन्हें share कहना चाहिए, एक दुसरे साथ कैसे रहना चाहिए. इस सभ भर drama के तरह सीखते हैं. Children learn the difference between right and wrong. Children को सही और गलत का फर्क समझाने लगता है Children develop moral values in themselves Children में बहुत सी moral values develop होती है For example, हमेरे रहुत सुबर जल्दी उठना चाहिए Brush करना चाहिए तो यह सम moral values ही है कही ना कही और हमें दूसरों की help करनी चाहिए तो यह सम moral values छोटे बच्चों में develop होती है Children learn about themselves and the world Children खुद के बारे में जानते हैं और culture के बारे में जानते हैं वर्ल्ड में कि क्या-क्या है सिफ वह उनको यह पता चलता है कि उनके अलावा और भी cultures हैं वर्ल्ड में और भी बहुत सी चीज़ी है तो वो खुद के बारे में भी जान पाते हैं कि अगर उनकी फामिली ऐसी है तो उनकी फामिली क्या है जैसे कि न्यूक्लियर फामिली और जोइंट फामिली अब उनकी उपर न्यूक्लियर फामिली और जोइंट फामिली के उपर ड्रामा क्या गया तो एक बच्चा समझ पाते हैं तो उसके फैमिली में अगर इतने मेंबर्स हैं तो उसकी फैमिली जोइन फैमिली है या न्यूकिलियर फैमिली है तो उसको यह सब चीजे समझ आते हैं